लड़कियों के लिए सरकार कई तरह के कानून बना रही है, लेकिन क्या इसका कोई फायदा होता दिख रहा है? अब हालत तो ऐसी हो गई है कि बाहर की नहीं, लड़कियां घर में भी सुरक्षित नहीं है। हर दिन देश के कोने कोने से रेप की घटना सामने आती है, लेकिन हरियाणा हिसार की इस घटना को सुनकर शायद आप भी सोचेंगे कि कोई बाप अपनी बेटी के साथ ऐसी गंदी हरकत कैसे कर सकता है। लेकिन रिश्तों को शर्मसार करने वाला इस मामला हर किसी को सोचने पर मजबूर कर देगा। महिला थाना पुलिस ने 12 साल की बेटी से दुष्कर्म करने और 17 साल की बेटी से छेड़छाड़ करने के मामले में पिता के बाद सहयोग करने के आरोप में मां को भी गिरफ्तार किया है। पुलिस ने दोनों आरोपियों को मंगलवार को कोर्ट में पेश किया, जहां से उनको जेल भेज दिया गया। महिला थाने की एसआई सुनीता देवी की टीम ने दंपत्ति को कोर्ट में पेश किया, जहां से उनको जेल भेज दिया गया। मामले की जानकारी देते हुए पुलिस ने बताया कि प्रशासन की एक टीम एक गांव के स्कूल में छात्राओं को गुड टच बैड टच के लिए जागरूक करने गई थी। तब सातवीं कक्षा में पढ़ने वाली 12 साल की एक छात्रा ने बताया था कि उसका पिता उसके साथ पहली कक्षा से दुष्कर्म करता आ रहा है। यही नहीं, उसकी 17 साल की बड़ी बहन से छेड़छाड़ करता है। पुलिस ने दोनों नाबालिग लड़कियों की काउंसलिंग कर उनके बयान दर्ज कर दुष्कर्म, छेड़छाड़ और पोक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज कर उनके पिता को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने मंगलवार को सहयोग करने की आरोपी उनकी मां को गिरफ्तार कर लिया। दरअसल बेटी के साथ दुष्कर्म करने की जानकारी बच्ची ने अपनी मां को दी थी। महिला बाल संरक्षण एवं पुलिस की टीम ने जांच में मां को दोषी माना था। पोक्सो एक्ट के भाग 21 के तहत बच्चा यौन शोषण की जानकारी किसी शिक्षक, अभिभावक या अन्य को देता है तो उसे यह जानकारी पुलिस को देनी होती है। ऐसा न करने पर वे व्यक्ति भी आरोपी बन सकता है। इसी एक्ट के तहत बच्ची की मां को आरोपी बनाया गया था। इस मामले में पीड़िता बच्ची की मां के अलावा कुछ अन्य रिश्तेदारों को भी इसकी जानकारी थी। इसको लेकर परिवार को लोगों ने कई बार समझाया भी गया था। ऐसे में यह सब परिजन भी गिरफ्तार हो सकते हैं।